हेलो फ्रेंड्स, मैं शाइनी, आप सबका मेरे चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और बहुत बढ़िया सी विंटर रेसिपी लेकर आई हूँ। वैसे तो आपने बहुत अलग अलग तरीके के कोफ्ते की रेसिपी खाई होगी, बट ये वाली जो कोफ्ते की रेसिपी है ना, बिल्कुल हटके है। आप सब लोग को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आगे चल के मैं आपको बताऊँगी कि ये किस चीज़ के कोफ्ते में बनाए हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आप इसको चावलों के साथ या रोटी पराठे किसी के साथ भी खाएं ना, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। इसके सामने तो malai kofta भी फीका लगता है दोस्तों। बहुत ही अच्छी रेसिपी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए मेरे किचन में और देखते हैं मैंने इन कोफ्तों को कैसे बनाया है। तो जैसे कि दोस्तों अब तो आपको पता चल ही गया होगा कि आज मैं कोफ्ते बना रही हूँ कच्चे केले से। तो देखिए यहाँ पर मैंने दो केले लिए, उन्हें वॉश कर लिया था और अब हम इन्हें उबालेंगे। तो जैसे हम लोग आलू उबालते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हम इसे पकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर प्रेशर कुकर का यूज़ किया है क्योंकि इसमें बहुत जल्दी से हो जाता है काम। एक गिलास पानी डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे दो से तीन विसल तक हम इसे पका लेंगे। मतलब आपके जो केले हैं बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाने चाहिए। अब हमें एक मसाला तैयार करना है। उसके लिए मैंने एक बड़ा प्याज लिया है, दो टमाटर है जिसका प्यूरी बना लेंगे और तीन हरी मिर्च जिसे बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। तो अगर आप कप में पूछेंगे तो ये एक कप से ज़्यादा है प्याज, ठीक है। यहाँ पर सब कुछ अरेंज कर लिया है और देखिए यहाँ पर हमारे जो केले हैं वो भी पककर रेडी हो गए हैं। बहुत ही ज़्यादा गर्म है, बहुत ही केयरफुली आपको इसको हैंडल करना है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है कि जब भी आप केलों को उबालते हैं ना, कभी भी उनका स्किन नहीं निकालना चाहिए। स्किन के साथ ही आप उन्हें उबालें। बहुत आसानी से इनका स्किन इस तरीके से निकल जाता है, देखिए कितनी आसानी से, और इसे हम निकाल लेंगे। और अगर आप कच्चे केले के स्किन निकालने जाएंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा छीलना पड़ेगा। तो ये बहुत ईजी मेथड होता है। तो देखिए यहाँ पर निकाल दिया है। और इसके, इससे क्या होता है ना, जो स्किन निकाल के जब हम केलों को उबालते हैं तो केले के अंदर ज़्यादा पानी नहीं जाता है, ठीक है। वरना आप देखेंगे कि केले अगर आप विदाउट स्किन उबालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा गिलगिले हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर सारा जितना भी स्किन था मैं उसको डिस्कार्ड कर दूँगी। और अब आपको इन केलों को कद्दूकस कर लेना है। चाहे तो आप चॉपर में चॉप कर लें, पर कद्दूकस करना ज़्यादा बेटर रहता है। तो देखिए बहुत सॉफ्ट है, इसलिए बहुत जल्दी से हो जाता है। थोड़े बहुत मसाले डालेंगे, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून Coriander Powder, आधा टीस्पून Red chilli powder, एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल दिया है। उसी के साथ साथ वन फोर टीस्पून Garam masala डाल दिया। नमक स्वाद के अनुसार डालिएगा। और सबसे पहले आप इन सबको मिला दीजिए। देखिए इस तरीके से मिलाना है। बहुत ही गर्म है, बहुत सावधानी से करना है। आप ठंडे में भी कर सकते हैं। और अब आपको इसमें डालना है बेसन। बेसन हम यहाँ पर बाइंडिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इसका हमें एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करना है। थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल दिया है, मिक्स कर देना है बहुत अच्छी तरीके से। नमक आप टेस्ट कर लेगा इस पॉइंट पे। और देखिए यहाँ पर जो हमारा डो है वो बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। मैं आपको एक थोड़ा सा देखिए यहाँ पर शेप होल्ड कर रहा है ये इस तरीके से, तो बस बिल्कुल परफेक्ट है। डो को मैंने बनाकर रेडी कर लिया है। हाथ में थोड़ा सा oil लगाएं और इसके कोफ्ते बनाकर रेडी कर लीजिए इस तरीके से।
तो जितने बड़े कोफ्ते आप खाते हैं, बनाते हैं, उसी हिसाब से आप कोफ्ते बनाइएगा। इस तरीके से बिल्कुल करेक्ट राउंड बॉल का शेप ले लेंगे, क्योंकि बहुत ही अच्छा सॉफ्ट यहाँ पर हमारा केला भी है और उसके साथ साथ हमने यहाँ पर बेसन भी डाला है बाइंडिंग के लिए। आप चाहें तो यहाँ पर एक उबला हुआ आलू भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सारे कोफ्ते इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लूँगी। तो देखिए अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे आपको इसे फ्राई करना है। अगर आप हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो उससे क्या होगा, जो कोफ्ते हैं वो बाहर से तो बहुत अच्छा ब्राउन कलर हो जाएगा, पर वो अंदर से कच्चे रह जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा केला है वो ऑलरेडी पका हुआ है, बट हमें अंदर मसाले भी डाले हैं, उसी के साथ साथ हमने यहाँ पर बेसन भी डाला है ना, इन सब का हमें ध्यान रखना है, इन सबको भी हमें पकाना है। तो मीडियम फ्लेम पे आप इसको इस तरीके से अलट पलट करके पकाते चले जाइए, बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। देखेंगे बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर हो जाएगा, तब तक हमें पकाना है। तो तकरीबन इसे पाँच से छः मिनट लगेगा मीडियम फ्लेम पे आपको पकाने में। एक मिनट तक तो आप बिल्कुल ना छेड़े कोफ्तों को। जब आप तेल में डालते हैं कोफ्तों को तो एक मिनट तक बिल्कुल ना छेड़ें। एक मिनट के बाद इनका साइड चेंज करिए, फिर अलट पलट करके आप इनको फ्राई करके निकाल लीजिए। आप इसको इस तरीके से स्टार्टर्स की तरह भी खाएंगे ना तो बहुत मज़ेदार लगेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप इसमें आलू भी डाल सकते हैं, आप चाहें तो इसमें पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारे कोफ्ते हैं बनकर बिल्कुल रेडी हो गए हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो बस इसे मैं अब तेल से निकाल लेती हूँ। तो दोस्तों अगर आपने यहाँ तक मेरा वीडियो देखा है तो इसका मतलब आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है। पसंद आए ना तो वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसे ज़रूर से ज़रूर क्लिक करिएगा। तो चलिए अब मसाला बनाते हैं। कढ़ाई में मैंने यहाँ पर तीन से चार टेबल स्पून oil डाल दिया, दो हरी इलायची, दो छोटे पीस दालचीनी के, दो लौंग डाल दिया, दो पिंच यहाँ पर हींग भी डाल दिया मैंने, एक टीस्पून ज़ीरा डाल दिया। इन सबको तड़कने देंगे। उसी के साथ साथ जो हमने तीन हरी मिर्च बारीक चॉप करके रखी थी ना वो भी डाल देंगे। तो मिर्च आप अपने हिसाब से एडजस्ट करिएगा, ठीक है। कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई करने के बाद जो हमने अपनी प्याज थी जिसे बारीक बारीक चॉप कर रखा था वो भी डाल देंगे। आप चाहें तो प्याज का पेस्ट भी डाल सकते हैं, बट यहाँ पर मैं प्याज को चॉप करके डाल रही हूँ, ठीक है। अब आपको इन सबको फ्राई कर लेना है। थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि जो प्याज है फटाफट से फ्राई हो जाए। तो प्याज को हमें यहाँ पर सॉफ्ट करना है, तो उसके लिए हमें चार से पाँच मिनट लगेगा। एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देगा, उसे भी हम एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। और उसी के साथ साथ देखिए अब हम मसाले डालेंगे। एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक teaspoon Kashmiri red chilli powder, आधा टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा, आधा टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर और इन सबको हम मिक्स कर देंगे। काश्मीरी Red Chilli Powder से बहुत अच्छा कलर आएगा और मिर्च का क्वांटिटी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। इन सबको फ्राई करिएगा एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे। और उसके बाद जो हमने टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी वो डाल देंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे, मिक्स कर देंगे। फ्लेम को आप मीडियम पे ले आइएगा और अब हमें इसे पकाना है तब तक जब तक oil रिलीज़ ना हो जाए और ये पैन से है ना छूटने ना लगे। तो देखिए यहाँ पर मसाला आप देख सकते हैं पैन से छूटने लगा है, oil भी अच्छी तरीके से रिलीज़ हो गया है। तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ वन फोर्थ कप फिटा हुआ दही। तो यहाँ पर दही डाल दिया है। दही ज़्यादा खट्टा मत लीजिएगा, तो यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। और इन सबको आप मिक्स करिए और तब तक पकाइए जब तक यहाँ पर आपका अच्छी तरीके से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। तो बहुत अच्छा ग्रेवी है। इस ग्रेवी को बनाने में ना ही हम काजू का यूज़ कर रहे हैं, ना ही हम क्रीम का यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑयल रिलीज़ हो गया है। मीडियम फ्लेम पे ही आपको पकाना है और बीच बीच में चेक करते रहना है। तो देखिए यहाँ पर मसाला बनकर रेडी हो गया है। तो अब ग्रेवी के लिए यहाँ पर मैं दो कप डाल रही हूँ गर्म पानी। यहाँ पर मसाला ऑलरेडी पका हुआ था, इसलिए ठंडा पानी मत डालिएगा, गर्म पानी ही डालिएगा। मिक्स कर दीजिए। नमक इस पॉइंट पे आपको चेक कर लेना है, कम है तो ऐड कर दिएगा। और इसे अब हम ढक के पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद देखिए यहाँ पर ग्रेवी बहुत अच्छी तरीके से उबल रही है, ऑयल भी ऊपर आ गया है। थोड़ा सा यहाँ पर चीनी डाला है मैंने वन फोर टी स्पून, एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल दिया। जो कोफ्ते हमने फ्राई करके रखे थे वो भी डाल दिए हैं यहाँ पर देखिए। और फ्लेम अब अपना लो पर ही रखिएगा, क्योंकि अब लो फ्लेम पे हम इसे पाँच मिनट के लिए उबालेंगे। यहाँ पर वन फोर टी स्पून डाल दिया है मैंने Garam masala. ये होममेड Garam masala, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। पाँच मिनट तक आपको उबालना है। उसके बाद आपको धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता डाल देना है, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। लो फ्लेम पे दो तीन मिनट इसको छोड़ के उसके बाद हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और ढक के रखेंगे इसे दस पंद्रह मिनट के बाद। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर kele ke kofte बनकर रेडी हो गए, मैं उन्हें सर्व कर रही हूँ। दोस्तों इसके सामने तो आपके मलाई के कोफ्ते या फिर आप पनीर के कोफ्ते वो भी फीके लगेंगे, इतने टेस्टी बन के ये तैयार होते हैं। इन कोफ्तों के अंदर ना बहुत अच्छी तरीके से जो हमने ग्रेवी बनाई है उसका फ्लेवर आ जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। इस ग्रेवी को बनाने में ना ही काजू का यूज़ किया है ना ही क्रीम का। यहाँ पर मैं सिर्फ अभी क्रीम डाल रही हूँ गार्निश के लिए, आप चाहें तो इसे अवॉइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए अगली और अच्छी रेसिपी के साथ आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।